मन का मिला है नमूची को एक रुद्राक चिखा मन का और वो विचार में पड़ गया कि रुद्राक चिखा से उसको चिंटा ब्याप रही थी अब उसने चिंटा छोड दी अब अब विचार कर रहा है यह जरूर माहा-देव का होगा संकर जी का होगा एक बेल पत्री भी रोट पर पड़ी मिल जाए ना तो विचार कर लेना संकर जी न दियोगी कोई भूल गया होगा शिव जी का है संकर का तुम तुम उसकी चर्चा करो तुम शंकर का जिक्र करो तुम अपने गुरू का जिक्र करो तुम शंकर का जिक्र करो शंकर तुमारा जिक्र करे पारवती जी शिव जी से पूछती है अपन किसकी कथा सुनने जा रहे हैं संकर भगवान करें राम जी की सीता जी ने राम जी से पूछ लिया तुम किसकी कथा सुनने जा रहे हो राम जी बोले संकर जी की क्यों हम जिसकी जिक्र करते हैं हम जिसकी चिंता करते हैं हम जिसका भ एक कमरे के अंदर जाना चारो तरफ दिवाल में बंद हो जाना बंद होकर किसी एक व्यक्ति से तुम निंदा कर देना किसी एक व्यक्ति की तुम उससे कभी मत मिलना तो भी तुमारी निंदा वो व्यक्ति भले ना कहे फिर भी तुमने जो निंदा करी वो उस तक पहुच जा कि सामने वाले का वेवार क्या हो रहा है कि सामने वाले का वेवार क्या है कि बता देती है कभी धरम पत्नी से पूछना वो कभी पती का मोबाइल नीट डोलती है कभी अपने पती के मोबाइल को हाथ नहीं लगाती कभी भी अपने पती पर ज्यादा ध्यान नहीं देती पर पा सुमाज दस दिन में और एक न एक दिन तो क्या देगी तुमारे रंग ढग ठीक नहीं देख है याँ अब उसने तो कह दिया तुमारे रंग ढग ठीक नहीं पति तुरंग चिला कर बोला फालतो की बात मत करा कर मेर से क्या कर रहा हूं मैं जैसे ही चिला कर बोला पत्नी समझ गई पत्नी समझ गई पूरे शरीर पर नमक लगाओ जलन नहीं होगी पर कहीं कटा होगा तो ज़रूर होगी बस समझ गई समझ गई पूरे शरीर पर नमक लगाओ जलन नहीं होगी पर पर कट लगाए ना वहाँ जलन होगी यह चिला कर बोला जगदंबा समझ गई अब तू समझ जा तेरा क्या होगा रेकालिया अब तेहें उपर निर्बार है वो समझ गई रोज साथ बज़े आफिस से आता था आज साड़े पांच पर आगिया अब तो और समझ गई पर बिलकुल सान चुप चूप बेठे हो जदूर कोई पर समझ guit मट ना बताओ शरीर की तरंगे बतादे आपकी उर्जा बतादे आप कुछ पहल के आपके चेहरे का तेज बता देगा कि आपकी भक्ति कितनी एं कुछ मत बोली एं आप का भजन का बल कितना है आपके चेहरे का तेज बताएगा आपका चेहरा बता देगा कि आप कितनी भक्ति करते हो कितना भजन करते हो कितनी दड़ता करते हो कितना इस्मरण करते हो आपका चेहरा बताएगा नमुची ने गुद्राक्षु को उठा लिया शिव चर्चा में लग गया शिव चर्चा में लगा शंकर की चर्चा कर रहा था इसलिए शिव जी वहीं पर प्रगट हो गए जो शंकर की बात करता है संकर जी की चर्चा करता है शंकर को याद करता है संकर का गुणगान करता है शिव वहां प्रगट हो जाते हैं आए महादेव सम्मुख में आगए मेरे देव दिदेव महादेव वहां प्रगट हो गए ए नमुची मांग तुझे क्या चाहिए नमुच प्रट जी सोच में पड़ गया में तो ना तप करा ना साधना करी ना ब्रत करा ना उपास करा शीव जी मिल गाया ना कोई ब्रत है ना कोई साधना ना कोई तप शंकर मिल गाया मिलते हैं उशे, मारा शुप्राप को है, और क्यों ना मिले, ए भोडा शंकरा को सहा कम जार करी को शार शुप्राप को है, और काया है तक क्यों कराई चाता शुप्राप कट ए भो चाउन झाऊ सकत्षै और करा हमादा है । चार शो कि अखे वर टे यान करना मिले दूब दूंची जाया है ।